बिहार के लिए एक खुशखबरी, जी हाँ, एक और खुशखबरी। लगातार शायद दो दिनों से बस राज की खुशखबरी पर बातें हो रही है। वो इसलिए क्योंकि हमने सोचा हम आए दिन नेगेटिव चीज़ों पे बातें करते रहते हैं, तो हम अपने राज्य की पॉजिटिविटी पर बातें करने चले आए, क्योंकि नेगेटिव चीज़ों को तो बिन बुलाए भी आ जाती है, लेकिन पॉजिटिविटी यानी सकारात्मक चीज़ों को ढूंढना पड़ता है। तो बस लेकर आ गए हम एक पॉजिटिव न्यूज़। तो न्यूज़ ये है कि मधुबनी का झंझारपुर जंक्शन सज कर तैयार हो चुका है और शनिवार यानी कि आज मधुबनी और सुपौल जिला रेल मार्ग से जुड़ जाएगा। अब नमस्कार, मैं नेहा कुमारी, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। मधुबनी का झंझारपुर जंक्शन सज सवर कर तैयार हो चुका है और शनिवार यानी आज मधुबनी और सुपौल जिला रेल मार्ग से जुड़ जाएगा। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव दोपहर दो बजे रेडियो कॉन्फ्रेंस से नई रेल लाइन का उद्घाटन करेंगे और उसके बाद ही रेल सेवा की शुरुआत कर दी जाएगी। साल 1934 में आए विनाशकारी भूकंप में कोसी नदी पर बना ये पुल बह गया था। इसके बाद मीटर गेज पर ट्रेनों का परिचालन बंद हो गया था और फिर इसके बाद कोसी और मिथिलांचल के बीच रेल नेटवर्किंग क्षेत्र में संपर्क टूट गया था। अब करीब 88 साल बाद एक बार फिर से कोसी और मिथिला रेल नेटवर्किंग के क्षेत्र में जुड़ जाएगा। 7 मई को रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव नई दिल्ली से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से झंझारपुर निर्मली नव आमान परिवर्तित रेल मार्ग तथा निर्मली आसनपुर कुपहा नई रेल लाइन का उद्घाटन करेंगे। मौके पर बिहार सरकार के कई मंत्री, सांसद और विधायक भाग लेंगे। डीएम के निर्देश पर एसडीएम शैलेश कुमार चौधरी एवं एसडीओ आशीष आनंद शुक्रवार को जंक्शन पहुंचकर मंच के आसपास सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लेंगे। उद्घाटन के दिन झंझारपुर से सुपौल जाने वाली डीएमयू पैसेंजर ट्रेन का रैक स्टेशन पर लग चुका है। स्टेशन अधीक्षक मदन किशोर झा ने बताया कि फिलहाल पैसेंजर ट्रेन की 10 रैक झंझारपुर जंक्शन आ पहुंची है, 10 रैक और पहुंचने वाली है। ट्रेन के बोगी को फूल से सजाया गया है। रेलवे स्टेशन पर भव्य मंच बनाया गया है, बड़ा डिस्प्ले भी लगाया गया है। क्षेत्र के बड़े बुजुर्ग सिर्फ इतना कहते हैं कि उन्हें आज़ादी से पहले रेल लाइन सुपौल तक जाने की जानकारी है। उस ट्रेन में सफर करने वाले लोग नहीं मिल रहे। 88 वर्षों का यह लंबा समय अब मात्र कुछ ही घंटों की बात रह गई। डीआरएम अशोक अग्रवाल ने बताया कि शनिवार को उद्घाटन के बाद ट्रेन चलेगी। रविवार से टाइम टेबल के अनुसार प्रतिदिन ट्रेन चलने की जानकारी दी जाएगी। झंझारपुर स्टेशन से दरभंगा तक सड़क मार्ग से बस भाड़ा अस्सी रुपया है तो ट्रेन से मात्र दस रुपया ही लगेगा। झंझारपुर से सुपौल तक जाने के लिए बस से एक सौ सत्तर रुपये लगते हैं, तो उद्घाटन के बाद ट्रेन से मात्र बीस रुपये में लोग इस दूरी को तय कर पाएंगे। यात्रा को सुगम बनाने और बेहतर रेल सेवा उपलब्ध कराने की दिशा में रेलवे लगातार काम कर रहा है, तो वहीं मिथिलांचल के लोगों का सपना 88 साल बाद साकार होने का समय आ चुका है। जानकारी के मुताबिक रेलवे के नक्शे पर मौजूद झंझारपुर से निर्मली के बीच अब सीधी ट्रेन सेवा शुरू हो जाएगी। इस पुल के शुरू होने से झंझारपुर से सहरसा की दूरी तकरीबन 100 किलोमीटर तक कम हो जाएगी। कोसी नदी पर पुल ना होने की वजह से दूसरी तरफ जाने के लिए मौजूदा समय में लोगों को काफ़ी दूरी तय करनी पड़ती थी। ऐसे में रेलवे पुल से ट्रेनों का परिचालन शुरू होने से अब लोग सीधी यात्रा तय कर सकेंगे। रेलवे बोर्ड ने खंडित मिथिला को जोड़ने वाला झंझारपुर निर्मली आसनपुर कुपाहा नई रेल लाइन पर ट्रेन चलाने की हरी झंडी दे दी है। इस ट्रेन का परिचालन ओपन टाइम के अनुसार किया जाएगा। बता दें कि यह परियोजना 206 किलोमीटर लंबे सकरी लोकहा बाजार निर्मली और सहरसा फॉरबिसगंज आमान परिवर्तन परियोजना का भाग है। इस परियोजना की कुल स्वीकृति लागत पंद्रह करोड़ रुपए है। इसके साथ ही चार सौ इक्यानवे करोड़ रुपए की लागत से कोसी मेगा ब्रिज का निर्माण किया गया है, जिसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के कर कमलों द्वारा 18 सितंबर 2020 को देश को समर्पित किया गया था। अब मोदी सरकार में ही इस रेल लाइन पर उद्घाटन के बाद रविवार से दरभंगा जिले के लहेरिया सराय स्टेशन से झंझारपुर होते हुए सहरसा तक रेल सेवा पूरी तय के बहाल हो जाएगी। धन्यवाद। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए जनता जंक्शन।